21.4 विदेशी वेपार तथा विदेशी निवेश का उधारीकरन भारत सरकार चीनी खिलोनों पर आयात कर लगा देती है, तब क्या होगा? इससे यह होगा कि जो भारती कमपनियां इन खिलोनों का आयात करना चाहती हैं, उन्हें इन पर टेक्स देना होगा? इसके कारण उभोगताओं को चीनी खिलोने की खरीद पर अधिक कीमते चुकानी पड़ेंगे अर्थात भारत के बाजारों में अब चीनी खिलोने महंगे हो जाएंगे जिससे उभोगता उन्हें खरीद पाने में असमर्थ हो जाएंगे और आयात स्वतक कम हो जाएगा इसका लाब भारती खिलोना निर्माताओं को होगा क्योंकि अब वे अधिक मात्रा में समान बेच पाएंगे आयात पर लगाया जाने वाला कर व्यापार के मार्ग में एक अवरोधक है क्योंकि यह कुछ प्रतिबन लगाता है प्राया सरकारे इस अवरोधक का प्रयोग विदेशी वेपार में व्रिद्धी या कटोती करने हितु करती है अतब विदेशी वेपार वनिवेश पर अवरोधों को काफी हद तक हटा दिया गया अवरोधकों को हटाने से आयात निर्यात सुगम हुआ कई शेत्रों में विदेशी कम्पनियों को न केवल निवेश की अनुमती मिली बल्कि उन्हें कई तरह से प्रोचाहन भी मिले परिणाम सरूप अब विदेशी कम्पनियां भी भारत में अपने कार्याले व उत्पादन की इकाई इस्थापित कर सकती थी सरकार द्वारा औरोधों वप्रतिबंधों को हटाने की प्रक्रिया उदारी करन के नाम से जानी जाती है इससे उत्पादकों को मुक्त रूप से निर्णा लेने की अनुमती मिलती है सरकार पहले की तुलना में कम नियंतरन करती है इसलिए उसे अधिक उदार कहा जाता है